ribbon के दोनों तरफ इनके सिरों को पकड़ के ऐसे कटिंग कर ली है। अब इसको इस तरह फोल्ड करते जाना है और साथ ही ग्लू गन की मदद से बो को पेस्ट कर दिया है और इसे मैं हेयर पिन पे पेस्ट कर दूंगी। आप इसमें मेकअप ब्रशेज, आई पेंसिल्स कुछ भी रख सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? जी तो आज मैं बारबी थीम में जार और हेयर पिन बना रही हूँ। पहले मैंने बॉटल पे एक्रेलिक पेंट किया था, फिर मैंने सोचा क्यों ना आज कुछ नया बनाऊँ। fomic sheet पर मैंने मेजरमेंट कर ली है और अब मैंने बॉटल पर ग्लू लगा दी है। fomic sheet के पीस को मैंने बोतल पर पेस्ट कर दिया है। ये देखें बिल्कुल बराबर आया है और ये बहुत नीट पेस्ट हुआ है। ये मेरे पास है ribbon और इसे मैंने बॉटल के ऊपर वाले हिस्से पर ग्लू लगाकर पेस्ट कर दिया है। ribbon की एक स्ट्राइप को एक तरफ लगा के दूसरी को इसके ऊपर घुमा दिया है। ये देखें क्रॉस सा बन गया है। ribbon के दोनों तरफ इनके सिरों को पकड़ के ऐसे कटिंग कर ली है। अब मैंने पर्पल कलर में fomic sheet का एक पीस लिया है। अब इसको इस तरह फोल्ड करते जाना है और साथ साथ नीचे से भी शेप देते जाना है। फोल्डिंग बिल्कुल मिडल से करनी है। ये देखें ये कितनी प्यारी बो बन गई है। अब इसको ribbon से अच्छी तरह टाइट करके क्लोज कर देंगे। अब इस पर नग लगा के इसकी फर्दर डेकोरेशन कर ली है। वाओ, अगर मैं इसको एलिगेटर पिन पर अटैच करूं तो ये बहुत प्यारी हेयर पिन बन जाएगी। बट इसको अभी मैं जार पे ही लगाऊंगी। पिन के लिए मैं नई बो बनाऊंगी। जार पर हार्ट शेप वाला नग लगा दिया है और साथ ही ग्लू गन की मदद से बो को पेस्ट कर दिया है। नीचे खाली हिस्से में भी डार्क पिंक ribbon लगा देंगे। ये देखिए मैंने पिंक कलर में भी बो रेडी कर ली है और इसे मैं हेयर पिन पे पेस्ट कर दूंगी। ये देखिए हमारी दो चीज़ें कितनी जल्दी रेडी हो गई हैं। बॉटल के ऊपर वाले हिस्से पर साइडों से मैंने थोड़ी सी खाली जगह रखी है। इस पर कुछ नहीं लगाया ताकि पता चल सके कि एक्स्ट्रा बॉटल को किस तरह हमने रीयूज़ किया है और कितनी खूबसूरती से इसे डेकोरेट करके काम में ला सकते हैं। आप इसमें मेकअप ब्रशेज, आई पेंसिल्स कुछ भी रख सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।